Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम करने वाले हैं स्टूडेंट्स क्लास नंबर 36 में टॉप 100 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करने वाले हैं। और ये इक्वली इंपॉर्टेंट है GIC, NET, Asst.Professor, TGT, PGT सभी एग्जाम्स में, DIET में, सभी में आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं। So students, let's start the topic. First question is, तनाव यह संचारण के लिए अवरोध है। तनाव मतलब अगर स्ट्रेस है, कोई टेंशन है, कोई प्रॉब्लम है, मतलब मेंटली कोई प्रॉब्लम है और कम्युनिकेशन में वो किस तरीके की बाधा उत्पन्न कर सकती है। तो देखिए ये जो है मनोवैज्ञानिक बाधा है। कैसी बाधा है आपके साइकोलॉजिकली, ठीक है ना, मनोवैज्ञानिक रूप से आदमी परेशान है, साइकिक रूप से परेशान है, स्ट्रेस्ड है, उसको मेंटल कोई भी रिप्रेशन हो सकता है, कोई भी परेशानी हो सकती है, तो वो उसका जो संचार है, जो कम्युनिकेशन है, उसमें भी बाधा आएगी। तो कैसा अवरोध है ये? मनोवैज्ञानिक अवरोध है। ओके, अगर हम इनडायरेक्टली देखें तो ये भौतिक भी है, सामाजिक भी है। आदमी समाज से भी ज़्यादा जो है कनेक्ट नहीं कर पाता है, भौतिक मतलब फिजिकली भी अपने आप को अच्छे से इंट्रोड्यूस नहीं कर पाता, अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पाता। लेकिन इन सब में अगर हम देखें तो जो स्ट्रेस है वो मेनली मतलब डिसफंक्शन कहाँ पर होती है, तो आपके दिमाग में डिसफंक्शन हो जाती है पेशेंट के। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। भय के कारण क्या हो सकता है? अगर किसी को डर लग रहा है तो क्या होगा? भावनात्मक मतलब इमोशनल डिसबैलेंस हो जाएगा आदमी। Okay, now the next question is, आदमी उसके मालिक का गुस्सा अपने बच्चे पर निकाल देता है। ये किसका एक एग्जाम्पल है? अगर किसी को मान लीजिए किसी को बॉस ने कुछ कह दिया या बाहर किसी की लड़ाई हो गई, वो उससे कुछ नहीं कह पाया, लेकिन घर पर आके वो गुस्सा अपने बच्चों पे निकाल दिया, अपना स्ट्रेस निकाल दिया, तो ये डिस्प्लेसमेंट है, विस्थापन है। अपने गुस्सा क्या कर दिया, दूसरे के ऊपर निकाल दिया, विस्थापित कर दिया। ओके, डिस्प्लेसमेंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चा किस उम्र में सीढ़ियां चढ़ना स्टार्ट कर देता है? मतलब सीढ़ियां क्लाइंबिंग करना कब स्टार्ट कर देता है? तो 16 टू 18 मंथ में जो है बच्चा, आप किसी किसी बुक में आपको 13 14 भी मिलेगा। तो सीढ़ियां चढ़ना मतलब प्रॉपरली तरीके से बच्चा कब स्टार्ट कर देता है? तो अराउंड 2 इयर्स बच्चा जो है बहुत अच्छे से सीढ़ियां स्टार्ट कर देता है चलना। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये अलग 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 राइटर्स ने अलग अलग तरीके से प्रेजेंट किया हुआ होगा, तो डेफिनेटली आपको चेंजेस मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों में नाखून चबाने की आदत के कारण कुछ भी हो सकते हैं सिवाय बच्चा नाखून चबा रहा है तो उसकी कौन सी आदत, मतलब इसमें जो है को क्या हो सकता है? तो हीन भावना के सिवाय कोई भी हीन भावना नहीं होती बच्चे में, छोटे बच्चों में। इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स तो बहुत बड़े पे होकर के आता है। असुरक्षा की भावना हो सकती है कि भाई वो किसी से डरा हुआ है, पोषक तत्वों की भाव कमी हो सकती है, आत्मविश्वास की कमी हो सकती है, हीन भावना भी कह सकते हैं। लेकिन आप एकदम से छोटे बच्चों में अगर बच्चों की बात कर रहे हैं और वो नाखून चबा रहे हैं तो किसी से हीन नहीं होते, उन्हें किसी को ये नहीं होता कि मैं काला हूँ या मैं गोरा हूँ, वो इस चीज़ को नहीं समझते, ठीक है, जैसे लोगों को किया जाता है डिस्क्रिमिनेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एनुरेसिस व्यवहार में कौन सी समस्या होती है? तो ये जो है वेट बेटिंग की प्रॉब्लम है, बिस्तर को गीला कर देना। बच्चा क्या कर देता है? बिस्तर गीला कर देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जन्म के समय नवजात शिशु के रोने से, बच्चे रोते हैं जब वो पैदा होते हैं तो बहुत तेज तेज रोते हैं, उससे क्या होता है? तो उससे जो उनके सांस लेने की क्रिया होती है, श्वसन क्रिया होती है, वो स्टार्ट होती है। वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है बच्चे का रोना, क्योंकि उससे उनके जो फेफड़े हैं वो फूलते हैं और उनकी जो बाहर आके जो वो सांस लेना स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बच्चे के व्यवहार के अध्ययन की कौन सी विधि बहुत श्रेष्ठ है, मतलब अच्छी है? तो अवलोकन करना, ऑब्जर्वेशन करना। आप बच्चे को ऑब्जर्व करके अच्छे से उसको एनालाइज कर सकते हैं, उसकी स्टडी कर सकते हैं, उसके बिहेवियर की स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, माता और शिशु के बीच में बनने वाला पहला बंधन क्या होता है? तो भाई क्या होता है? लगाव होता है। बहुत इजी क्वेश्चन है, नॉर्मल सा लगाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रियात्मक समन्वय का अर्थ दो मांसपेशियों का आपसी समन्वय है, मतलब मोटर डेवलपमेंट की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या होता है, अंगों का, दो अंगों का, दो अंगों की मांसपेशियां, मतलब आपके दो ऑर्गन्स एक साथ वर्क करते हैं। जैसे हाथ में कितनी सारी मसल्स होती हैं, आपके आर्म्स के अलग मसल्स हैं, फिंगर्स के अलग मसल, लेकिन सबका कॉन्ट्रैक्शन है, सबका आपस में क्या है, रिलेशन है, सब एक दूसरे का कोऑर्डिनेट करके वर्क करती है मोटर डेवलपमेंट में। तो अंगों का, दो अंगों की मांसपेशियों का आपस में समन्वय है। Okay, now the next question is, शरीर की विभिन्न मांसपेशियों का विकास है, क्या है आपके क्रियात्मक मोटर डेवलपमेंट है। मोटर डेवलपमेंट आपने पढ़ा होगा, जो मतलब किसी भी काम करने की जो कैपेसिटी है, वर्क करने की जो फिजिकल कैपेसिटी है, उसका डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट समझ लीजिए एक तरीके से जो है वो मोटर डेवलपमेंट जो होता है फिजिकल डेवलपमेंट से जुड़ा होता है। हमने डेवलपमेंट के डोमेन्स पढ़े हैं, तो फिजिकल डेवलपमेंट में क्या जुड़ा होता है, मोटर डेवलपमेंट, जिसमें आपने पढ़े होंगे सूक्ष्म गतिक कौशल एंड मोटर में आपने स्थूल गतिक कौशल हिंदी में पढ़ा होगा, fine and gross motor skills, तो वो उसकी बात हो रही है यहाँ पर। तो जहां पर आपकी मसल्स यूज हो जाती हैं, मांसपेशियों का डेवलपमेंट हो रहा है, तो इसका मतलब वहाँ पे क्रियात्मक विकास हो रहा है, मोटर डेवलपमेंट की बात हो रही है। ओके, और जहाँ पे आपके इमोशंस आ जाएं तो वो संवेगात्मक हो गया। जहाँ पर आपके सोशली डेवलपमेंट की बात हो रही है वो सामाजिक हो गया। और जहाँ पर आपकी क्रिएटिविटी, आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग हो रही है, मतलब आपका मेंटल डेवलपमेंट, आपके मेंटल से रिलेटेड है, माइंड से रिलेटेड है, तो वो रचनात्मक विकास हो गया। ओके, फिजिकली जो है वो किससे जुड़ा होता है, मोटर से जुड़ा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भय संबंधित भाव हैं, क्या भाव हैं? संकोच करना और शर्माना। ये एक तरीके से बच्चा क्या कर रहा है, अपना फियर, अपने अपनी एंजाइटी शो कर रहा है, शर्मा रहा है, बहुत ज्यादा संकोच कर रहा है, अपनी बात नहीं कर पा रहा है किसी भी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को विकासात्मक उपलब्धि के क्रम में व्यवस्थित कीजिए, मतलब कि डेवलपमेंट ऑर्डर में आपको इसको लगाना है। तो सबसे पहले बच्चे में क्या चीज आ जाएगी, देखिए सबसे पहले बच्चा क्या करता है, अपने पजामा पहनना उतारना स्टार्ट करता है। नंबर वन ये हो जाएगा। कोई भी बच्चा है, पहले बच्चे को यूरिन करना सिखाते हैं छोटे बच्चों को कि भाई जाओ खुद से जाओ और अपना नेकर नीचे करो और फिर ऊपर करो, यूरिन करना सिखाते हैं ना बच्चे को, तो यूरिन पास करना, तो सबसे पहले बच्चा ये सीखेगा। इन चार चीजों में आप देखिए, फिर वो क्या करना सीखेगा, बड़े बड़े बटनों को बंद करना और खोलना सीख लेगा। एकदम छोटा बच्चा जो है बड़े बटन नहीं खोल पाएगा और बंद कर पाएगा, ठीक है। फिर वो क्या करेगा, अक्षरों और आकार की नकल करना सीखेगा। आप एकदम जब बच्चे ने पढ़ना स्टार्ट किया ढाई तीन साल में, जब भी आप बच्चे को पढ़ना स्टार्ट करवाते हैं तो तुरंत उसको रेक्टेंगल बनाना, ट्रायंगल बनाना, सर्कल बनाना नहीं सिखा देते हैं। बहुत बाद में बच्चा जो है पहले वो diagonal lines, standing lines, sleeping lines, horizontal lines सीखता है, फिर वो एक वर्ड बना, एक लेटर बना पाता है, सॉरी वर्ड नहीं, एक लेटर बना पाता है, ओके। फिर क्या करता है, वो जूते या फीते बांधना सीख पाता है। तो क्या ऑर्डर हो गया, one two three and four, ये ऑर्डर हो गया, ओके, डेवलपमेंट का, उसकी मोटर डेवलपमेंट का, फिजिकल डेवलपमेंट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शैशव काल के दौरान जो है आपके भावनात्मक विकास के निम्नलिखित में से कौन से मील के पत्थर होते हैं, मतलब कौन से डोमेन्स हैं। तो उसको डर की, किस चीज़ की डर होता है बच्चे के अंदर, तो अलग होने का, पृथक्करण का, मतलब उसको उसके माँ बाप से अलग कर दिया जाएगा, इसकी उसको बहुत घबराहट होती है। सामाजिक मुस्कुराहट होती है, किसी को भी देख के मुस्कुराता है, ऐसा नहीं है अगर आपकी किसी से लड़ाई होगी तो आप उसको देख के नहीं मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन बच्चे के अंदर ये भावनाएं नहीं होती है। बच्चा कुछ नहीं जानता, वो तो सबको देख के मुस्कुराता है, चाहे वो उसको जानता हो चाहे वो उसको ना जानता हो, ठीक है। और एक विचित्र दुश्चिंता होती है, मतलब कुछ नई चीज़ को देखेगा तो एकदम से बहुत चक्का हो जाएगा, एकदम से बहुत ज़्यादा वंडर हो जाएगा, आश्चर्य हो जाएगा। तो ये चीज़ उसमें होती है, बड़ा बड़ा आश्चर्य होकर किसी चीज़ को देखता है, परेशान हो जाता है देखते कि ये क्या चीज़ मेरे सामने आ गई, ठीक है। परोपकारी व्यवहार कुछ नहीं करता, वो किसी के ऊपर परोपकार नहीं करता है बच्चा। तो ये तीन चीज़ें जो हैं मील के पत्थर होते हैं। अब आप यहाँ पर कूट लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपके सामने दो सूची है, वही चीज़ है कि दो से तीन वर्ष का बच्चा क्या कर सकता है, तीन से चार वर्ष का, चार से पाँच वर्ष का, पाँच से छः वर्ष का। तो दो से तीन जो साल का बच्चा है वो क्या कर सकता है, देखिए दो से तीन साल का बच्चा जो है वो सामान्य फैब्रिक को, कपड़ों को पहन सकता है और उतार सकता है। छोटे छोटे बच्चे अपने कपड़े उतार तो सकते हैं, पहन कर उनको नेकर पहनना उतारना सिखाया जाता है, ठीक है। तीन से चार वर्ष के बच्चे क्या करेंगे, आप आराम से लगा सकते हैं, बड़े बड़े बटन को खोल सकते हैं, लगा सकते हैं। चार से पाँच साल के बच्चे क्या करेंगे भाई, त्रिभुज है, क्रॉस देखकर उसको बना लेंगे, मतलब sorry four to five, five to six नहीं, यहाँ पे हो जाएगा फोर टू फाइव, ठीक है। अब वो जो है शेप्स को बनाने लग जाएंगे, जो शेप्स हैं बनाने लग जाएंगे। और पाँच से छः साल का बच्चा क्या कर लेगा, जूते के फीते बांधना सीख जाएगा, इजीली अपने शूज को कैरी कर सकते हैं वो। तो ये ऑर्डर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ईर्ष्या एक भावना है, ईर्ष्या एक आपकी कैसी भावना है, तो एक नकारात्मक भावना है, कैसी नेगेटिव आपके ये जो है इमोशन है, नेगेटिव, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नाम बर्ताव आचरण को दिया गया है जो जब दोहराया जाता है तो स्वचलित हो जाता है। ये क्या है? ये आपके हैबिट्स है। हैबिट्स के ऐसे आचरण है कि अगर आप बार बार किसी चीज को करते हैं तो फिर उसकी आपको हैबिट पड़ जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आदत, आदत। ओके, दोहरा रहे हैं आप तो वो फिर आपकी एक्टिविटी में आ जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा फिर वो आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयास वह है जहां हमारी आंखें हमारे शरीर को गति प्रदान करती हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा आपके, इसमें हो जाएगा आपके विजुअल। विजुअल प्रयास वह है जो हमारी आंखें हमारे शरीर की गति को, जब आप किसी चीज को देखते हैं, कोई दृश्य आप देखते हैं, तभी तो आपकी आंखें आपके शरीर को गति निर्देशित करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, नाखून काटना, अंगूठा चूसना ये किस आयु तक जो है नजरअंदाज किया सकता है, मतलब आप इग्नोर कर सकते हैं। तो भाई तीन माह तक, फिर आपको बच्चे को टोकना पड़ता ही है क्योंकि बैड हैबिट्स में आ जाते हैं, नाखून काटना है, अंगूठा चूसना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेम और स्नेह की आवश्यकता कब होती है? तो आपके मनोसामाजिक आवश्यकता है। कैसी है? लव एंड अफेक्शन आपके साइको सोशल नीड्स हैं। ओके, तो आप क्या जाएगा मनोसामाजिक। Now the next question is, दंड को अधिक प्रभावशाली बनाने की विधियां, मतलब आपको दंड को रोकना है तो आप और कौन सी प्रभावशाली विधियां अपना सकते हैं? वही वर्णन कर सकते हैं, ठीक है, डिस्क्राइब कर सकते हैं। नेगेटिव से तो आपको हमेशा दूर रहना है, जो भी आपको नेगेटिविटी की तरफ ले जाए, कोई भी पॉइंट, कोई भी डिस्कशंस, कोई भी ऑप्शंस, तो उससे आपको दूर रहना है। बालक के और बच्चे के बीच में, वो माता पिता के बीच में कैसा होना चाहिए? स्नेहपूर्ण संबंध होना चाहिए और एक रूपता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई व्यक्ति दुश्चिंता मतलब एंजाइटी का सामना करता है, उसका व्यवहार बच्चे वाले अपने पहले वाले व्यवहार की ओर चला जाता है, तो ये क्या कहलाता है? तो ये आपका रिग्रेशन कहलाता है, ठीक है। रिग्रेशन, एंजाइटी का सामना कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पर रिग्रेशन की बात हो रही है। Okay, now the next question is, शैशव काल के दौरान आम तौर पर बच्चे को किससे डर लगता है? तो जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें किसका डर होता है? अजनबियों का डर होता है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, किसका डर होता है? अजनबियों का। Now the next question is, झुकना एवं उठाना किस प्रकार की चेष्टा में आते हैं? आप किसी चीज को झुक रहे हैं, उठा रहे हैं, तो ये फिजिकल वर्क है, तो क्या है? टॉर्सल एंड मैनुअल। आपका क्या हो जाएगा? धड़ एवं शारीरिक। कैसा हो जाएगा? धड़ एवं शारीरिक। आप अपने पूरे बॉडी का यूज कर रहे हैं, झुक रहे हैं, किसी चीज को उठा रहे हैं, तो ये हो जाएगा। Now the next question is, ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं सेवी समूहों के संगठन में महिलाओं का स्तर बेहतर बनता है। असर्शन ये कह रही है। रीजन क्या है? संवेगात्मक समूह आर्थिक सुधार का मार्ग प्रशस्त करते हैं और समूह के महिलाएं सदस्यों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करते हैं। बिल्कुल सही बात है। जो भी आपके इमोशनल ग्रुप्स होते हैं, इमोशनल ग्रुप्स का मतलब जो भी हम ग्रुप बनाते हैं उसमें हम क्या कोशिश करते हैं कि सभी ग्रुप के मेंबर्स एक दूसरे के साथ इमोशनली कनेक्ट हो जाएं, तो जिससे वो अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है डेवलपमेंट जो प्रोसीजर है उसको अपना सकें, अपना आर्थिक सुधार प्रशस्त कर सकते हैं, अपने आप को एम्पावर कर सकें, अपने आप को इकोनॉमिकली डेवलप कर सकें, ओके, आगे बढ़ा सकें। तो दोनों ही पॉजिटिव बातें कह रहे हैं, इसमें कुछ भी ऐसा गलत नहीं बोल रहे हैं, तो ये दोनों बातें बिल्कुल ठीक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आपके सामने दो सूची है, आपको मिलाना है। एक सिजोफ्रेनिया, ब्रेल प्रणाली, आंख झपकाना, फ्रोबेल। तो सिजोफ्रेनिया किससे है? आपके मानसिक प्रॉब्लम है, ये आपके हो जाएगा।
ब्रेल प्रणाली जो है किसके लिए होती है? दृष्टिहीन जो लोग होते हैं उनके लिए आपके ब्रेल लिपि का यूज किया जाता है। आंख झपकाना क्या है? आपकी एक रिफ्लेक्स एक्शन है, बच्चों में होता ही है, नॉर्मली सभी में होता है। और फ्रोबेल आपके किससे रिलेटेड है? तो नेचुरलिज्म से रिलेटेड हो जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इकट्ठी की हुई संवेगात्मक ऊर्जा को निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इमोशनल आपके इसको कैथेरिसिस कहते हैं, कैथेरिसिस, इमोशनल कैथेरिसिस की प्रोसेस होती है। ओके, मतलब इकट्ठी हुई, बहुत ज़्यादा इमोशंस दबाए हुए हैं, इकट्ठे किए हुए हैं, उस एनर्जी को आपने बाहर निकाल दिया किसी तरीके से इमोशंस को, तो emotional catharsis. Now the next question is मोती पिराना। अब आप मोती पिरा रहे हैं तो मतलब बहुत फाइन मोटर स्किल्स का अपना यूज कर रहे हैं, तो क्या है? तो छोटी पेशीय कुशलता है, है ना, आप अपनी छोटी मसल्स का यूज कर रहे हैं। और भी क्या कर रहे हैं, आज में छोटी मसल आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और ये नेत्र हस्त समन्वय की भी हो जाएगी, मोती पिराने में आवश्यकता होती है। देखिए इसमें ये नेत्र हस्त समन्वय मतलब दोनों का कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, दोनों मसल्स का। ये भी आंसर इसमें ठीक हो सकता है। छोटी पेशीय कुशलता भी इसमें आपके बिल्कुल ठीक है। छोटी पेशीय कुशलता मतलब आप मोती पिरा रहे हैं तो फाइन मोटर स्किल्स का यूज कर रहे हैं, अपने हाथ की फाइन मोटर स्किल्स का यूज कर रहे हैं, और अपने आईज को और अपने जो हाथ का कोऑर्डिनेशन है वो भी आप बनाए हुए हैं। तो ये दोनों ही बातें ठीक हैं इन्होंने, लेकिन इसमें कोई भी कूट नहीं दिया हुआ है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्यक्तित्व जन्मजात अर्जित प्रकृतियों का योग है, ये डेफिनेशन किसने दी है? तो ये डेफिनेशन आपके वैलेंटाइन ने दी है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है आपके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निरंतर भग्नाशा की स्थिति में व्यक्ति के व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब वो बहुत ज्यादा परेशान है, डिप्रेस्ड है, तो क्या हो जाएगा? जो उसकी पर्सनैलिटी है वो विघटित हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? पर्सनैलिटी उसकी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि व्यक्तित्व पर आपके प्रभाव पूछा है। नेक्स्ट, श्वसन दर किस समय सबसे कम होगी? मतलब सबसे ज्यादा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो आपके, आप सांस लेते हैं वो कब कम होती है? सोते समय। कब कम होती है? सोते समय। खा, खेलते समय, खाते समय, बोलते समय हमेशा आपकी सांस जो होती है वो तेज चल रही होती है। ओके, नवजात शिशु के क्या संवेग होते हैं? जो छोटे बच्चे होते हैं उनके क्या संवेग होते हैं? तो उनके अंदर डर होता है, क्रोध होता है और प्रेम होता है। ठीक है, रो रो के क्रोध दिखाते हैं, अपना खाना पीना मांगते हैं, और प्यार होता है और डर होता है। कल्पना में क्या होता है? जो आपकी कल्पना है, जो आपकी हाइपोथेसिस है, उसमें क्या होता है? उसमें आपके सब कुछ होता है। वो रचनात्मक भी होती हैं, वो आपके क्रिएटिव भी होती हैं, आपके स्ट्रक्चरलिस्ट भी होती हैं, जो आपके एक्सपीरियंस होते हैं उस पर आधारित होती हैं। ठीक है, तो ये सभी हो जाएगा। जो आपकी हाइपोथेसिस है वो ये सबका मिश्रण होती है। Now the next question is, कल्पना क्या? किसी भी चीज को आप कल्पना कर सकते हैं ना कि मैं ये करूंगा, मैं ये करूंगी, मैं ऐसा कर सकती हूँ, मैं वैसा कर सकती हूँ। कुछ एक्सपीरियंस बेस्ड होती हैं, कुछ न्यू क्रिएटिविटी लाते हैं आप, तो सब कुछ होता है। मानसिक विकास कैसा होता है? तो भाई मानसिक विकास नियमित होता है और क्रमबद्ध रूप में होता है। बल्कि सारे डेवलपमेंट आपके कैसे होते हैं? नियमित और आपके एक सीरियल फॉर्म में होते हैं, क्रमबद्ध रूप में होते हैं। Okay, now the next question is, बालकों के संवेग की विशेषता नहीं है। देखिए बच्चों के जो इमोशंस होते हैं वो आपके परमानेंट नहीं होते हैं, उसके स्थायी नहीं होते। अभी रो रहे हैं, अभी आपने उनको पीटा, दो थप्पड़ मारे, वो रोएंगे और वो तुरंत भूल जाएंगे, तुरंत खेलने लग जाएंगे। उनके अंदर इमोशंस कभी भी स्थायी नहीं होते हैं। आपने अभी डांटा कि नहीं ये काम नहीं करना है, वो फिर थोड़ी देर बाद वही काम करेंगे, वो नहीं समझते उस चीज़ को। ओके, तो ये विशेषता नहीं है। नेक्स्ट, संस्थाओं में रहने वाले बच्चे जो आरंभिक वर्षों में प्यार दुलार से वंचित रह जाते हैं, उनमें बड़े होकर नकारात्मक परिणाम देखे जाते हैं। ऐसा देखिए बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है असर्शन। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जैसे अनाथालय वगैरह ऐसी संस्थाएं होती हैं कि उनके पेरेंट्स ने उन्हें छोड़ दिया और दुलार उनको नहीं मिला, वो प्यार दुलार नहीं मिला, तो उनमें क्या होती है, नेगेटिविटी आ जाती है, वो चिढ़ जाते हैं, किसी भी वजह से नेगेटिविटी आ सकती है उनके साथ। क्यों, रीज़न क्या होता है? क्योंकि उनमें क्या है, लगाव संबंधी विकार होते हैं, बाद में उनके विश्वास में कमी आती है। ये दोनों बातें बिल्कुल ठीक है, आदर्शन भी ठीक है एंड रीज़न भी ठीक है। तो आप कोड क्या लगा देंगे कि भाई ये दोनों बातें एकदम सही हैं। Okay, now the next question is, आपके सामने है, निम्नलिखित विधानों के अधिनियम को उनके प्रारंभिक से लेकर नवीनतम तक के क्रम को व्यवस्थित करना है। ये आपके लॉज हैं, इनको आपको लगाना है। तो देखिए सबसे पहले क्या आ जाएगा, सबसे पहले आ जाएगा आपके अनैतिक मानव व्यापार रोकथाम अधिनियम, जो आपके ह्यूमन ट्रैफिक एक्ट है वो आ जाएगा। ये कब आया था आपके, तो ये आपके आया था स्टूडेंट 1956 में। कब आया था? 1956 में। ओके, फिर आ जाएगा आपके बाल श्रम अधिनियम, चाइल्ड लेबर एक्ट आया था बच्चों के श्रम से रिलेटेड 1986 में। ओके, 1986 में। फिर आ जाएगा आपकी किशोर न्याय देखभाल, जो कि 2000 में आया था, जुवेनाइल डेलिक्वेंसी एक्ट। और आपके फिर आएगा बाल यौन अपराध रोकथाम अधिनियम, जो कि आया था आपके 2012 में, पोसोको, P O C S O. Okay, अभी ये नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं इसके बारे में बताऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विकलांग बच्चों को केवल विकलांग बच्चों के साथ ही शिक्षित किया जाना चाहिए। क्यों? केवल एक विकलांग ही विकलांगों की समस्या को समझ सकता है। ये दोनों बात एकदम गलत है। आज हम किसकी बात करते हैं? इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं। सारे बच्चे बराबर हैं। जब नेचर डिस्क्रिमिनेट नहीं करता किसी को किसी में, तो आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। ठीक है, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात हम करते हैं। नेक्स्ट असर्शन है, वह बालक जो आपके 16 वर्ष की कम आयु के हैं, जिन्होंने कोई अपराध किया है, विधि विरोधी बालक कहते हैं। ठीक है, मतलब उन्हें क्या बोलेंगे कि वो लॉ के अगेंस्ट जाके जो है वो ऐसे बच्चे लॉ के अगेंस्ट चले गए। ओके, रीजन क्या है? 16 वर्ष से कम आयु के बालकों को भोला पवित्र माना जाता है तथा उनके अपराध दंड कम कर दिए जाते हैं। देखिए बातें जो हैं ये दोनों इस तरीके एक तरीके से गलत हैं कि जो बिल्कुल 16 वर्ष की आयु के उन्होंने कोई अपराध किया तो उन्हें विधि विरोधी बालक कह देंगे, ऐसा नहीं, विधि विरोधी बालक नहीं कहेंगे। बच्चों को जो है, जो जुवेनाइल डेलिक्वेंसी होती है, जो छोटे बच्चे अगर अपराध भी करते हैं तो उन्हें ऐसी जगहों पे रखा जाता है जिससे उनको रिहेबिटेट किया जाए। ठीक है, रिहैब सेंटर्स में उनको रखा जाता है, ना कि उनको जेल भेज दिया जाता है। और उनका जो है अपराध को, उनको इस किसी भी प्रकार का अपराध दिया ही नहीं जाता, ना तो उन्हें ऐसे कोई फांसी दे दी जाती है, ना उन्हें कोई इस तरीके से 14 साल की जेल दे दी जाती है, बल्कि उनको जो है रिहैब किया जाता है। ओके, तो ये दोनों बातें आपकी जो हैं ये सही नहीं है, ऐसा नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
अब आपको दो सूचियां उन्हें मिलाना है। विकलांग व्यक्ति से क्या रिलेटेड है, बाल यौन अपराध से क्या रिलेटेड है, बाल श्रम से क्या रिलेटेड है, कानून विरोधी बालक से क्या रिलेटेड है, हिंदू दत्तक ग्रहण से क्या रिलेटेड है। चलिए मिलाते हैं। देखिए विकलांग व्यक्ति से क्या हो जाएगा आपके पीडब्ल्यूडी आ जाएगा, पर्सन विद डिसेबल्ड से। ओके, बाल यौन अपराध आपके आता है पोक्सो। क्या आता है? पोक्सो इसको बोलते हैं। इसका मतलब होता है protection of children from sexual offence act, जितने आपके 2012 में आया था। अभी हमने बात करी पोक्सो की। जो भी आपके सेक्सुअल मतलब अगर बच्चों के साथ किसी भी तरीके का यौन अपराध किया जाता है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, तो जो अपराधी है अब उसको पोक्सो के तहत जो है सजा सुनाई जाती है, ठीक है, और उसको बहुत कठोर जो है सजा सुनाई जाती है, उसके ऊपर पोक्सो एक्ट लगता है। ओके, बाल श्रम से रिलेटेड कौन सा हो जाएगा आपके? सीएल हो जाएगा, चाइल्ड लेबर एक्ट। कहाँ पे चला गया सीएल? यहाँ पे ये है ऊपर सीएल, पी एंड आर अधिनियम। ओके, कानूनी विरोधी बालक जो जिसने कानून के विरोध जाके मतलब वही जुवेनाइल डेलिक्वेंसी एक्ट हो जाएगा, तो जे जे सी एंड पी सी जे आएगा। हिंदू दत्तक ग्रहण में आता है आपके H A M A, Hindu adoption वाला दत्तक ग्रहण वाला एक्ट। ओके, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बाल श्रम बच्चों के विकास के अधिकार का घोर संलग्न है। नेक्स्ट, कारखानों में काम करने वाले बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं, उनका शारीरिक रूप से शोषण करते हैं, मजदूरी भी कम दी जाती है। दोनों बातें एकदम करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वह स्थान जहां पर बाल अपराधियों को, देखिए मैंने जुवेनाइल डेलिक्वेंसी एक्ट भी पढ़ाया हुआ है और बाल अपराध भी पढ़ाया हुआ है, तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है बाल अपराध वाला वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। वह स्थान जहां पर बाल अपराधियों को मुकदमा पूरा होने तक रखते हैं उसको कहते क्या है? तो मैंने आपको बताया उसे पुनर्पण गृह बोलते हैं, या आ, बच्चे, हाँ उनको पुनर्पण गृह बोलेंगे, रिहैबिटेट सेंटर्स ही बोला जाता है। बच्चों को किसी भी प्रकार की जेल में नहीं भेजा जाता है, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा रिहैबिट, अब देखिए ज़रूरी नहीं है कि जो बाल अपराधी है वो 18 वर्ष का ही हो, क्योंकि जो एज हमने रखी है बाल अपराधी वो 18 वर्ष तक की है, जो लॉस के अकॉर्डिंग है। छोटे छोटे बच्चों से भी हो जाती हैं गलतियाँ, बहुत माइनर बच्चे भी उसमें आ जाते हैं। जैसे अच्छा हाँ एक चीज़ और आप समझ लीजिए, मैंने उसमें पढ़ाया हुआ है जो बाल अपराधी होते हैं तो जो आपके 8-10 साल से उम्र के बच्चे होते हैं उन्हें बाल अपराधी की श्रेणी में रखा जाता है। 10 साल से कम के बच्चों को बाल अपराधी की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। ये भी आप पढ़ लीजिएगा, इसलिए मैं बोल रही हूँ वो वाली वीडियो जरूर देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कितने बच्चे जो है बाल अपराधी कराते हैं, कितनी आयु के? तो आपके अठारह वर्ष, 18 वर्ष से कम के जो बच्चे होते हैं वो आपके बाल अपराधी की श्रेणी में आते हैं। इससे ऊपर वाले तो फिर आपके वो अडल्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओआरएस में ग्लूकोज किसके लिए मिलाते हैं आप? तो ओआरएस में ग्लूकोज क्या है? ऊर्जा का स्रोत है। थोड़ा ये वैसा हो गया। यह मूल्य का एक साधन है। क्या मूल्य का साधन है आपके? लैंग्वेज, भाषा, ठीक है, आपकी वैल्यूज बताती हैं। आनुवंशिक गुणों और वातावरण के सभी स्तरों के बीच आदान प्रदान करने के फलस्वरूप विकास को क्या बोलेंगे आप? तो इसको आप क्या बोल देंगे? इसको आप बोल देंगे एपिजेनेसिस। क्या बोलेंगे? Epigenesis. Now the next question is, लैक्टेशन में प्रोसेस है जिसके द्वारा दूध द्वारा संश्लेषित और स्रावित होता है, तो किसके थ्रू हो जाएगा यहाँ पर आपके, आपके स्तन ग्रंथियां जो होती हैं, ब्रेस्ट ग्लैंड जो होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए कहाँ पाया जाता है? तो आपके डीएनए किसमें पाया जाता है? क्रोमेटिन धागे में डीएनए पाया जाता है। Okay, now the next question is cone of experience की संरचना किसने दी थी? जो आप एडगर डेल का कोन ऑफ एक्सपीरियंस पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पर हो जाएगा एडगर डेल। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। कोशिका का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या होता है? तो आपको पता है जो जीव द्रव्य होता है, साइटोप्लाज्म जिसे बोलते हैं, वो भी होता है। न्यूक्लियस सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपके न्यूक्लियस, केंद्रक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ओके, बाकी सभी पार्ट्स इंपॉर्टेंट, लेकिन सबसे ज्यादा न्यूक्लियस केंद्रक होता है। एटीपी क्या है? तो एटीपी आपको पता है क्या है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो यहाँ पर हो जाएगा आपके option number A. Okay, now the next question is कोशिका झिल्ली के लिपिड द्विपरत में फॉस्फोलिपिड्स क्या होते हैं? तो आपके जो सेल मेम्ब्रेन्स के फॉस्फोलिपिड्स होते हैं वो हाइड्रोफोबिक एंड हाइड्रोफिलिक दोनों होते हैं, मतलब जल भीरु जलप्रिय दोनों होते हैं, तो ए एंड सी दोनों हो जाएगा। Now the next question is कोशिका का शक्ति निवास मतलब power house of the cell mitochondria. Next, विशेष पदार्थ के प्रति ऊतकों की प्रतिक्रिया, मतलब किसी स्पेसिफिक मैटर से क्या हो जाती है, किसी व्यक्ति को एलर्जी हो जाती है। क्या हो जाती है? एलर्जी किसी भी चीज़ से, जैसे किसी को फ्लावर से हो गई, किसी को आपके किसी भी चीज़ से डस्ट से एलर्जी हो जाती है। तो एक विशिष्ट पदार्थ के प्रति ऊतकों की प्रतिक्रिया क्या कहलाती है? एलर्जी कहलाती है। मतलब आपके टिश्यूज उसके अगेंस्ट कुछ और रिएक्शन करने लगते हैं। शरीर के टिश्यू में पानी के जमा होने को क्या कहते हैं? मतलब ब्लड बॉडी में आपके जो टिश्यूज हैं उसमें पानी जमा हो गया है तो उसको क्या बोलते हैं? अडिमा। क्या बोलेंगे? अडिमा। अडिमा का मतलब सूजन भी आ जाती है उस जगह पे, पानी इकट्ठा हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका की खोज किसने की? तो रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रॉबर्ट हुक ने ही की है ना कोशिका की खोज, वेरी गुड। जीव द्रव प्रोटोप्लाज्म की कार्बनिक अणुएं क्या होती है? प्रोटोप्लाज्म में क्या क्या होता है? वसा होती है, न्यूक्लिक एसिड होते हैं, डीएनए एंड आरएनए होते हैं। क्या होते हैं? डीएनए एंड आरएनए। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Okay, now the next question is अनुवांशिकता की आधारभूत इकाई क्या है? मतलब जो जेनेटिक्स है उसकी मेन इकाई क्या होती है? जीन। क्या होती है? जीन। डीएनए में क्या पाए जाते हैं? जीन। मैंने पढ़ाया है क्रोमोसोम्स में सब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वजन को जमीन से उठाने के लिए पीठ की मांसपेशी की बजाय टांगों की मांसपेशी का इस्तेमाल किया जाता है, क्यों? क्योंकि पीठ की मांसपेशी टांग की मांसपेशी से कमजोर होती हैं। इसमें क्या हो जाएगा? दोनों बातें सही हैं। ठीक है भाई, आपकी जो मांसपेशी है वो कहाँ की स्ट्रांग होंगी? आपके टांग की, जो आपके पैरों की मांसपेशियां होती हैं, मसल्स होती हैं, वो ज्यादा मजबूत होती हैं। ओके, आप किसी भी वेट को उठाने के लिए क्या करेंगे? पीठ की मांसपेशियों का ज्यादा यूज नहीं करेंगे, अपने पैरों को ज्यादा यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणी के शरीर के विभिन्न अंगों को बांधे रखने का कार्य रूप क्या है? मतलब जो प्राणी के शरीर के जो ऑर्गन्स हैं वो किससे बंधे रहते हैं? तो कनेक्टिव टिश्यूज से। इसीलिए आपका ब्लड क्या है? कनेक्टिव टिश्यूज है, जो कि पूरी बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, पूरी बॉडी के ऑर्गन से कनेक्ट होकर रहता है। ओके, मानव कोशिका में क्या होते हैं? ह्यूमन कोशिका में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? तो क्रोमोसोम्स के तेईस पेयर होते हैं। कितने पेयर्स होते हैं? क्रोमोसोम के तेईस पेयर, टोटल कितने होते हैं? फोर्टी सिक्स। इन क्वेश्चंस को आप रिवाइज करते रहिएगा। कोशिका के जीवन के मूल आधार मुख्य रूप से क्या है जिसके ना रहने पर कोशिका मृत मानी जाती है? मेन क्या होता है? तो न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस नहीं है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, तो मतलब समझ लीजिए कोशिका आपकी मर गई, ठीक है, केंद्रक हो जाएगा। Now the next question is, next question की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोमायोग्राफी क्या मापता है? इलेक्ट्रोमायोग्राफी आपके क्या मापेगा? तो इलेक्ट्रोमायोग्राफी आपके मापता है मांसपेशियों के बीच का इलेक्ट्रिक फिनोमेना, ठीक है, क्या मानता है? Electric phenomena, option number C. Next question, पेशी तनाव टेटनी रोग किसकी कमी से होता है? तो कैल्शियम की कमी से होता है। इसमें आपके हो जाएगा कैल्शियम की कमी, मैंने सी बता दिया, सी गलत है, डी कैल्शियम का स्तर कम होना, मैंने अधिक पर बता दिया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? डी, कैल्शियम की कमी से टेटनी रोग होता है, जो कि आपके क्या है, एक मसल का रोग है। क्या रोग है? मसल का रोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कोशिका का प्रोटीन संश्लेषण मतलब प्रोटीन सिंथेसिस का काम कौन करता है? राइबोसोम्स। ये क्वेश्चन भी मैं पोल पर पूछती हूँ तो काफी बच्चे गलत कर देते हैं टेलीग्राम पर। प्लीज आप लोग ध्यान से पढ़िए और अपनी तैयारी अच्छे से करिए, क्योंकि एग्जाम होगा आपका इसी ईयर आई थिंक मेरे हिसाब से। उदर आंत्र भित्ति में क्या बना होता है? गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जो वॉल होती है वो कौन सी मसल्स की बनी होती है? तो वो स्मूथ मसल्स की बनी होती हैं। कैसी मसल की बनी होती है आपकी? मृदु मांसपेशी, स्मूथ मसल्स की। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मतलब आपका जितना भी आपके फूड डाइजेस्टिव गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जो ट्रैक है, जो वॉल्स हैं, जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह को अब्जॉर्ब करती हैं, सब किसकी बनी होती है? स्मूथ मसल्स की। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक असर्शन है आपके सामने कि एक गृहिणी अत्यंत सावधानी पूर्वक कार्य करती है, उसके सामान्य घरेलू क्रियाकलापों में जो है एक प्राकृतिक लयबद्धता होती है। क्यों होती है? लयबद्ध कार्य में प्रत्येक मांसपेशी को बारी बारी से तात्कालिक विश्राम का अवसर मिलता है। ये दोनों बातें सही हैं। कैसी हैं आपकी दोनों ही बातें, ये बिल्कुल ठीक है भाई। अलग अलग तरीके से जो हाउस वाइफ्स होती हैं या जो हाउस मेकर्स होते हैं, होम मेकर्स होते हैं, वो अलग अलग तरीके से अच्छे से जानते हैं कि कब हमें कैसे काम करना है, कौन सी मसल्स को किस टाइम यूज़ करना है, ताकि वो थके नहीं और पूरा जो है उनका डे रूटीन आराम से चलता रहे। तो क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो आपको पता है ट्वेल्व, ट्वेल्व पेयर्स होते हैं। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने पेयर होते हैं? ट्वेल्व। ऑप्शन हो जाएगा A. Now the next question is, पेशियों के सिरे अस्थियों से किसके द्वारा बंधे होते हैं? मतलब मसल्स को जो है आपके बोन से कौन बांध के रखता है? तो ये आपको आंसर करना है मुझे कमेंट सेक्शन में, और जो कि आप नहीं करते हैं कोई बात नहीं, मत करिए आप। मैं तो आपसे इसलिए पूछती हूँ ताकि मैं चेक कर सकूँ कितना आप लोग पढ़ रहे हैं। रिस्पॉन्स नहीं देते हैं, कुछ देते हैं उनके लिए बहुत बहुत बढ़िया, आप बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं। ये आपका होमवर्क है, आपको बताना है कि जो मसल्स हैं वो बोन से कौन से टिश्यू से कनेक्ट रहती हैं।
ताल में, यहाँ पर है ताल, ताल में समायोजन क्रिया किसके द्वारा संभव होती है? ताल का मतलब है यहाँ पर ह्यूमन जो आईज होती है उसमें ताल की बात हो रही है, तो वो जो है आपके सीलियर, जो सीलियर मसल्स होती हैं उसके द्वारा संभव होती है। किसके द्वारा? सीलियरी मसल्स के द्वारा। नेक्स्ट है पेशियों के विकास के लिए क्या आवश्यक है? तो पेशियों के विकास के लिए मतलब मसल्स के डेवलपमेंट के लिए ये सब कुछ आवश्यक है भाई, प्रोटीन युक्त भोजन, व्यायाम, स्वच्छ वायु, सब कुछ आवश्यक है। आमाशय में पेप्सिनोजन को कौन सक्रिय करता है आपके? तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपके एच सी एल, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो आमाशय में पैटिसोजन को मतलब आपके पेप्सिनोजन को सक्रिय करता है। Okay, now the next question is कोशिका कंकाल का क्या उदाहरण है? कोशिका कंकाल का आपके ये सभी उदाहरण होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोफिलामेंट, इंटरमीडिएट फिलामेंट, ये सब आपके क्या हैं? कोशिका कंकाल है। गुर्दे का सही कार्य न करने के कारण जल का अवरोधन में परिणत हो जाता है। क्या हो जाता है आपके? अगर आपका जो गुर्दा है मतलब किडनी है, अगर सही से काम नहीं कर रही तो क्या हो जाएगा? अडिमा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अडिमा, मतलब अवरोधन शोथ यहाँ पर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, शोथ का मतलब होता है आपके अडिमा हो जाना, मतलब जल जो है वो क्या हो जाएगा, अगर डायलिसिस का काम होता है ना, यूरिन को छानने का काम करता है, ब्लड को छानने का काम करता है, प्यूरिफाई करने का काम करता है क्या किडनी, तो अगर ये प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी, मतलब ये अच्छे से डायलिसिस नहीं कर पा रही है, तो जो पानी जो बाहर निकलना चाहिए यूरिन एक्सक्रीटरी सिस्टम के थ्रू यूरिन बाहर निकलना चाहिए, वो नहीं निकल पाएगा, बॉडी में क्या होने लगेगा, जमा हो जाएगा, सूजन, अडिमा, शोथ उसको बोलते हैं। ओके, जब अगर हिंदी में कभी कोई पॉइंट नहीं समझ में आया करे तो उसका इंग्लिश वाला पॉइंट जरूर देखा करो आप लोग, वैसे आप देखते हो लेकिन फिर भी मैं बता रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजबूत हड्डियों दांतों के लिए कैल्शियम विटामिन दोनों की आवश्यकता होती है। विटामिन डी आंतों में कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन को आपके क्या करता है, बढ़ाता है। एकदम करेक्ट बात है, इसमें तो कोई दोहराए नहीं, दोनों बातें एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब हड्डी तीन या अधिक टुकड़ों में टूट जाती है तो वो क्या कहलाती है? जब हड्डी आपके तीन या अधिक टुकड़ों में टूट गई तो वो क्या कहलाएगी? बहुखंड अस्थिभंग, मतलब कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर, कमिट कम्यूनिटेड फ्रैक्चर। ओके, क्या कहलाएगी? कम्यूनिटेड फ्रैक्चर, सही बोला मैंने, बहुखंड मतलब बहुत सारे टुकड़ों में टूट गई है, तो साफ आप देख सकते हैं। नेक्स्ट इज, मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सी होती है? तो फीमर की जो हड्डी होती है वो आपके सबसे लंबी अस्थि होती है, मतलब जंग की, जंगास्थि जो होती है आपके जांग की अस्थि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में एकत्र होने से शारीरिक थकान होती है, किसके इकट्ठे होने से शारीरिक थकान होती है? तो लैक्टिक एसिड एंड ऑक्सीजन। जब हड्डी टूट जाती है, रक्त का थक्का जम जाता है, इसे कहते क्या है? ये जो प्रॉब्लम है क्या कहलाती है? कहलाती है हैमरेज। क्या कहलाती है? हैमरेज। ओके, चलिए फिर आज का क्लास, आज के क्वेश्चन यहीं पे खत्म होते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा स्टूडेंट्स। हमने top 100 previous year questions exams में आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व किया है और ये बहुत हेल्पफुल है। इससे पहले जितनी भी क्लासेस हुई हैं अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर के देख सकते हैं। चलिए फिर, और जो आंसर है वो फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए। एग्जाम कभी भी हो आप अपनी प्रिपरेशन बरकरार रखिए। Okay, thank you so much.